adsense का CTR, adsense का CPC और adsense का RPM, ये तीनों चीजें बहुत ज्यादा जरूरी हैं अगर आप adsense से अच्छी अर्निंग करना चाहते हो। और आज की इस वीडियो में इसी टॉपिक के ऊपर बात करूंगा कि adsense का CPC, CTR और RPM आप कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। वीडियो ज्यादा लंबी नहीं करूंगा, पॉइंट टू पॉइंट बात करूंगा क्या क्या फैक्टर हैं जो कि आपकी इन तीनों चीजों को अफेक्ट करते हैं, जिससे आपकी adsense की अर्निंग पर डायरेक्ट फर्क पड़ता है। तो बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं शुरू। तो गाइज यहाँ पर सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं सबसे बड़ी मिस्टेक की, जिसकी वजह से सारे ऑलमोस्ट 90% ब्लॉगर क्या करते हैं, उनकी वेबसाइट पर ट्रैफिक बहुत अच्छा आ रहा होता है, दिन के 3000, 4000, 10000 पेज व्यूज आ रहे होते हैं, लेकिन उन्हीं पेज व्यूज में उनका CPC 0.01, CTR 1% से भी कम, RPM $1 से भी कम आता है। उस केस में 10,000 पेज व्यूज में वो यहां पर $1 भी नहीं कमा पाते। एंड वहीं पर कुछ लोग जो इस मिस्टेक को नहीं करते हैं वो यहां पर 1000 पेज व्यूज में भी 4 से 5 डॉलर कमा लेते हैं। तो सबसे बड़ी मिस्टेक अगर आप adsense से अर्निंग करना चाहते हो तो लोग क्या करते हैं, पहले वो अपना निश सिलेक्ट करते हैं एंड उसके बाद जब उस पर ट्रैफिक आने लग जाता है तब वो सोचते हैं भाई इसमें मोनेटाइज कैसे करना है, adsense में क्या चीजें रहेंगी। तो ये एक गलती है। जब भी, भी आप निश सिलेक्ट कर रहे हो एंड आपका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव मोनेटाइजेशन का मेथड adsense होने वाला है, तो भाई उस चीज को हमेशा ध्यान रखो, निश सिलेक्शन बहुत अच्छे से करो। जो भी निश आप सिलेक्ट कर रहे हो उसको पहले देख लो कि इस निश में adsense की एड कैसी चलती है, इस निश में adsense की एड बढ़िया आती है या नहीं आती, उन पे CPC क्या रहता है। जनरली थोड़ी सी रिसर्च कर लो अगर आप adsense से सिर्फ मोनेटाइज करना चाहते हो, नहीं तो फिर वही रिजल्ट जो गलती होती है, लोग क्या करते हैं, बायोग्राफी वाली वेबसाइट ओपन कर लेंगे, यहाँ पर शायरी वाली वेबसाइट ओपन कर लेंगे, यहाँ पर कोट वाली वेबसाइट ओपन कर लेंगे, यहाँ पर कोई रिव्यू वाली वेबसाइट, मूवी रिव्यू वाली वेबसाइट ओपन कर लेंगे, उस पर ट्रैफिक भर भर के आएगा, लाखों का ट्रैफिक आएगा, लेकिन जब अर्निंग की बात होगी 5000 10000 पेज व्यूज पर $1 बनेगा। तो वो एक सबसे बड़ी गलती है। आपको भाई देखो adsense से अगर आपको पैसा कमाना ना तो ऐसे निश को सिलेक्ट करो जिस पर एडवर्टाइजर एड चलाते हैं। अब खुद सोचो एडवर्टाइजर एडवर्टाइजर शायरी वाली वेबसाइट पे क्या ऐड चलाएगा, समझ रहे हो? इस बात को थोड़ा समझने की कोशिश करो। अगर आपकी बायोग्राफी वाली वेबसाइट है तो उस निश पे adsense की तरफ से क्या ऐड आएगी, किसी की बायोग्राफी या किसी के नाम की तो ऐड चलती नहीं है। अगर आप शायरी वेबसाइट चला रहे हो तो कोई शायरी की ऐड तो चलती नहीं है adsense, या फिर कोई भी शायरी वगैरह की ऐड तो चलाता नहीं है। तो वो चीज़ थोड़ी ध्यान में रखो। अगर आप ऐसे ही किसी निश को चूज करते हो जिसमें ऐड बहुत अच्छी खासी चलती है, फॉर एग्जांपल आपका इंश्योरेंस का ब्लॉग है, तो इंश्योरेंस का आपको पता है बहुत अमेजिंग और बहुत महंगी महंगी ऐड चलती है। अलग अलग इंश्योरेंस कंपनी अपने इंश्योरेंस को बेचने के लिए ऐड चलाती है, यूट्यूब पे भी चलाती है, वेबसाइट पे भी चलाती है, गूगल एडवर्ड के थ्रू भी चलाती है। अगर आपका टैक्स से रिलेटेड ब्लॉग है तो उसमें भी आपको काफी अच्छा खासा मिल जाता है।
क्योंकि वहां पर अलग-अलग जो भी टेक्नोलॉजी आ रही है, एआई से रिलेटेड ऐड चलती हैं, यहाँ पर नए-नए मोबाइल फ़ोन आते हैं उनकी ऐड चलती हैं, तो वो चीज़ थोड़ा ध्यान में रखो। अगर आपको adsense से पैसा कमाना है तो पहले ऐसा निश सिलेक्ट करो जिसमें adsense की बढ़िया ऐड चलती हैं। अगर वही आप गलत कर दोगे, शायरी, कोट, इन सब पे फालतू के निश पे जाओगे और सोच रहे हो कि इन निश से मैं adsense से कमाऊंगा, आपको ट्रैफिक लाखों का आ जाएगा लेकिन adsense से अर्निंग नहीं होगी। तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब दूसरी बात करता हूं कि आप यहां पर बहुत लोग सर्च ही ये करते कि भाई जब उनकी वेबसाइट पर अच्छा खासा ट्रैफिक आ रहा होता है कि भाई अब मैं CPC कैसे बढ़ाऊं, अब मैं यहां पर अपनी वेबसाइट का आरपीएम कैसे बढ़ाऊं। तो भाई देखो, CPC हो गया, आपकी adsense का आरपीएम हो गया, ये दोनों चीजें बहुत ज्यादा डिपेंड करती हैं दो चीजों पर। सबसे पहला निश, दूसरी चीज आप कौन सी कंट्री को टारगेट कर रहे हो। अब अगर मैं बात करूं, आपको कोई YouTube पे तिगड़म बता रहा है ना कि भाई ये करने से ये ऐड बंद कर दो या फिर ये करोगे तो CPC बढ़ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। देखो ये चीजें बहुत माइनर सी होती हैं, अगर आपका निश सही है ना तो ये सब चीजें आपको करने की जरूरत नहीं है। बाकी अगर आपका कोई ऐसा ब्लॉग है, हम एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं, आपका शायरी ब्लॉग है, अब शायरी ब्लॉग पे ना आप कितने ही तिगड़म लगा लो, आपने अगर उसको इंडिया में टारगेट करा हुआ है तो कितने ही तिगड़म लगा लो, कितनी ही लो CPC वाली एड को आप ब्लॉक कर लो, आपको अच्छा CPC, अच्छा आरपीएम नहीं मिलने वाला, क्योंकि अगेन वही बात है, वहां पर एडवर्टाइजर एड नहीं चलाते हैं। इस चीज को मेरे भाई समझो, अगर adsense से पैसा कमाना है तो दो चीजें हमेशा ध्यान में रखो जो कि सबसे ज्यादा आपके adsense के CPC को, आपके adsense के आरपीएम को इफेक्ट करती हैं। आपका निश कौन सा है, दूसरी चीज आपने कौन सी कंट्री को टारगेट करा है। अब सेम चीज आप खुद करके देख लेना, अगर आपको यकीन नहीं हो रहा ना मेरी बात पर। अगर आपका ब्लॉग है जिस पर आपको CPC बहुत कम मिल रहा है, ठीक है, एक आपको लाइव एग्जांपल बता रहा हूं, आपका ब्लॉग है जिस पर आपको CPC बहुत कम मिल रहा है, आपने उसको इंडिया में टारगेट करा हुआ है। अब आपने सारे तिगड़म कर लिए, लो CPC वाली एड ब्लॉक भी बंद कर ली, एड वगैरह भी लगा लिए, लेकिन फिर भी वहां पर आपका CPC नहीं बढ़ रहा। अब एक चीज करना, आपकी जो वेबसाइट है अपने किसी भी ब्राउजर में जाना, वहां पर वीपीएन लगाना, वीपीएन लगा के टायर वन कंट्री जैसे US, UK, Canada, America, New Zealand, in country पे वीपीएन लगाना एंड वहां से जाके अपनी वेबसाइट को ओपन करना एंड वहां पर देखने के लिए, टेस्ट करने के लिए सिर्फ वीपीएन से एक क्लिक कर देना, वहां पर देखना आपका CPC एकदम से बूस्ट हो जाएगा। तो ये चीज बहुत ज्यादा मैटर करती है, क्योंकि टायर वन जो कंट्रीज हैं उनमें यहाँ पर एड के जो रेट्स होते हैं वो काफ़ी हाई होते हैं, तो उसके चांसेस में आपको CPC भी काफ़ी अच्छा खासा मिल जाता है और आरपीएम भी काफ़ी अच्छा खासा मिलता है। तो क्लियर बात यह है कि अगर आपको CPC बढ़िया चाहिए, आपको आरपीएम बढ़िया चाहिए, तो आपको निश बढ़िया सिलेक्ट करना पड़ेगा जिस पर एड चलती हो। दूसरा, आपको ऐसी कंट्री को टारगेट करना पड़ेगा जहां पर एडवर्टाइजमेंट थोड़ी महंगी हो, जिससे आपको अच्छा CPC मिले। दूसरी बात करें भाई CTR की, तो CTR आप डेफिनेटली इंप्रूव कर सकते हो। CTR भी कहीं ना कहीं निश पर डिपेंड करता है, बट CTR हम खुद भी इंप्रूव कर सकते हैं, क्योंकि CTR क्या है, आपकी वेबसाइट पर जो ऐड दिख रही है वहां पर लोग कितने क्लिक कर रहे हैं, तो वो हम कहीं ना कहीं हमारे हाथ में कि हम एड प्लेसमेंट चेंज करके चीज़ों को कर सकते हैं। अगर आपका ऐसा है कि CTR काफ़ी कम है और आपको CTR बढ़ाना, फॉर एग्जांपल आपका एक से नीचे है, तो अगर आप एड प्लेसमेंट अच्छे करते हो, अगर आप बढ़िया से एड लगाते हो जहां पर लोग विजिट कर रहे हैं, जहां पर लोग क्लिक्स कर रहे हैं आपकी वेबसाइट पर, वहीं पर एड लगाते हो, तो आपका CTR जहां एक परसेंट है वहां आपका दो तीन चार परसेंट तक भी जा सकता है। अगर आप ये सोच के चल रहे हो कि भाई एक परसेंट CTR है और मैं कुछ ऑप्टिमाइज करूंगा सीधा वो दस परसेंट चले जाएगा, वो पॉसिबल नहीं है। एक परसेंट से आप ऑप्टिमाइज करके यहां पर तीन परसेंट चार परसेंट तक ले जा सकते हो, वो हमें पता है, हमारी ट्रिक है। अगर आपकी हमारी सर्विस भी चलती है, तो अगर आप लोगों की कोई भी adsense से रिलेटेड प्रॉब्लम है, देखो अगर आपकी रिक्वायरमेंट है कि भाई CPC और RPM बढ़ाने की सर्विस, वो आपको कोई भी नहीं दे सकता क्योंकि वो आपके निश पे और उस पर डिपेंड करता है। इसके अलावा अगर आपकी वेबसाइट पर एड लिमिट लगी हुई है, एड लिमिट नहीं हट रही है, तो उसकी भी हमारे पास सर्विस है। आप हमें इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हो। हमने काफ़ी बंदों की जिनकी तीन तीन चार चार महीने से एड लिमिट लगी हुई थी, उनकी एड लिमिट को हटाया है एंड उनको सारी चीज़ें बताई हैं जिससे उनकी फ्यूचर में अभी तक भी एड लिमिट नहीं आई। आपके सामने यहाँ पर हमारे कुछ क्लाइंट हैं, उनकी टेस्टिमोनियल दिख रही होंगी। तो अगर आपको एड लिमिट की सर्विस चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक है, हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पर Adsense Approval कराना है, आपसे नहीं हो रहा, तो उसकी सर्विस भी हमारे पास है, हमारी टीम आपको Adsense Approval भी करवा के दे सकती है। उसके बाद अगर मैं बात करूं, अगर आपका adsense का CTR बहुत कम है, एक परसेंट से कम है, उसकी सर्विस चाहिए तो वो भी हम देते हैं, जिसमें हम आपकी adsense को, एड को अच्छे से ऑप्टिमाइज करते हैं, जिसके आपका जिससे आपका CTR इंक्रीज हो जाता है। अब ऐसा नहीं है कि एक परसेंट है तो दस परसेंट चले जाएगा। हाँ डेफिनेटली हम इतना कर सकते हैं अपनी टेक्निक्स के थ्रू, अपनी स्ट्रेटेजीज के थ्रू कि एक परसेंट है तो हम उस CTR को तीन परसेंट चार परसेंट तक ला सकते हैं। वो आपके निश पे और थोड़े बहुत आपकी चीज़ों पे भी डिपेंड करता है। तो भाई क्लियर कट अगर मैं आपको सिंपल लॉजिकल चीज़ें बताऊं तो अगर आपको adsense से पैसा कमाना है तो यहां पर अपना निश सिलेक्ट करने से पहले ये देखो कि उस निश में adsense कितनी एड चला रहा है, उसमें यहां पर एड रेवेन्यू है भी या नहीं, CPC कितना आ रहा है, उसके लिए वो चीजें करो। दूसरी चीज, आप बाहर की कंट्री को टारगेट करोगे, इंडिया को, बांग्लादेश को या फिर नेपाल, ये सब जो कंट्री है इनमें एड्स के रेट काफी कम होते हैं, इनको स्किप करोगे, टायर वन कंट्री को टारगेट करोगे तो आपका एड रेवेन्यू काफी अच्छा होगा। अदरवाइज वही रहेगा, दस हजार पेज व्यूज में आपके एक डॉलर भी नहीं बनेंगे। और अगर इन दो टिप्स को फॉलो कर लोगे, अपना निश सही से सिलेक्ट कर लोगे, बाहर की कंट्री को टारगेट करोगे, तो आपके हजार पेज व्यूज में भी तीन चार पांच डॉलर इजीली बन सकते हैं। तो I hope आपको कुछ चीजें समझ में आई होंगी, लॉजिकल चीजें समझ में आई होंगी।
बाकी सारी चीज़ें सेकेंडरी हैं कि आप ये कर लो, एड ब्लॉक कर लो, यहाँ पर कर लो, वो सारी चीज़ें सेकेंडरी है। प्राइमरी चीज़ें यही है। अगर आप इन दो चीज़ों पे फोकस करते हो तो बाकी चीज़ें आपको करने की ज़रूरत ही नहीं है। बाकी अगर हाँ Ads Limit Removal service आपको चाहिए, Adsense Approval सर्विस आपको चाहिए, या फिर आपको अपने adsense का CTR इंक्रीज करवाना है, तो वो सारी सर्विसेज हमारे पास अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में आपको Instagram का लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। जो भी चार्जेस हैं, जो भी डाउट है, वहां पर आप पूछ सकते हो एंड हमारी सर्विस ले सकते हो। बाकी I hope video पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care, have fun.